नमस्कार दोस्तों, इस Study with Happiness में आप सभी का स्वागत है और दोस्तों आज की वीडियो में आप जानेंगे UPSC, EPFO परिक्षा से सम्मंधित कुछ ऐसे तत्थे जो कि आपको इस परिक्षा की तयारी करने के लिए और मोटिवेट करेंगे तो अगर आप हमारे चैनल पर नए हूँ तो चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं जिससे की गौर्रमेंट जॉब से रिलेटिड गाइडेंस आपको हमारे चैनल के माध्यम से मिलती रहे और दोस्तो यदि आपकी भी कोई क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्षन में डिटेल में लिख सकते हैं अगर कोई ऐसी क्वेरी हुई जो कि अधिकान से स्टुडेंट की होती है तो उस पर मैं डिटेल वीडियो जरूर बनाऊँगा अभी हम बात करते हैं मनीश कुमार जी इन्होंने कमेंट किया है देखे एपी एफो से जो वेकेंसी है दोस्तो वो है एकाउंट आफिसर की और साथ में है इंफोर्समेंट आफिसर की तो पहले जहां तक है account में ही रहते हैं और उसके बाद enforcement में चले जाते हैं तो preparation की बात अभी मैं आपको बताऊँगा salary की अगर हम बात करें दोस्तो salary इसके अंदर काफी अच्छी है 4800 grade pay की ये नौकरी है और क्योंकि इसके RR जो है जो इसके recruitment rule है वो revise हो गए है उससे फाइदा ये मिला है कि 4 साल तक 400 grade pay में और उसके बाद बेना किसी promotion के आप 1400 grade pay में एक तरीके से time scale एक समय के बाद जो है आप 1400 grade pay में चले जाएंगे तो ये इसकी सबसे अच्छी बात है क्योंकि जो 1400 grade पे होता है उसके allowances जो है वो अलग type के होते हैं जैसे कि आपको पता होगा कि central government के employees को LTC की सुविधा मिलती है जिसमें कि पूरे देश में आप घुम सकते हैं अपनी family के साथ और उसका एक तरीके से जो आने जाने का जो क्राय होता है वो government की तरफ से दिया जाता है तो ऐसे में जो 1400 grade पे है वो entitle हो जाता है हवाई आत्रा के ठीक है 4800 grade पे तक जो है 2nd AC के लिए entitle होता है तो अब हम बात करते हैं salary के बारे मैंने आपको बता रही है काफी अच्छी salary होगी इसके अंदर promotions की अगर हम बात करें दोस्तो तो इसमें promotion भी काफी अच्छे है और commissioner rank तक जाते हैं इसमें क्योंकि इसके बाद जो अगला promotion है assistant commissioner वहाँ पर UPSC direct भरती भी कराती है और promotion से भी होते हैं तो अगर आप seniority में ध्यान रखियेगा दोस्तो परिक्षा में आप जितने भी अच्छे अंक प्राप्त करते हैं selected student की बात करता हूँ उसी के हिसाब से merit decide होती है कि आपका आगे promotion कैसा होगा home district की अगर हम बात करें कि home town में posting मिल पाई गया नहीं ये इस बात पर निर्फर करेगा कि आप कहां रहते हैं क्या आपके जिले के अंदर EPFO का कोई office है या नहीं है इसके अलाबा ये पूछते हैं कि final selection कैसे हो क्योंकि अब time कम है समय कम तो नहीं है इतना देखा जाए 3-4 महिने जो है अभी भी आपके पास है और बात यह है कि अभी तक आपने किस प्रकार तयारी की है अगर देखिए 20 नंबर की इसके अंदर लगबाग English आने वाली है तो English अगर आपकी ठीक है और ज्यादा डीप नहीं आती है इसके अलाबा जो बाकी topic हैं इसके अंदर जैसे कि आपको पता होगा labor low से related है इसके अलाबा social security वगेरा है तो इनके बारे में भी आपको पढ़ना पड़ेगा इसके लिए जो है मैं आप लोग के लिए PDF तयार कर रहा हूँ जैसे कि हमने बाकी समान निग्यान की PDF तयार की थी अगर आप ने अभी तक आपको नहीं पता है तो मैं बता देता हूँ जो परिक्षा है पूरी तरीके से objective है इसके अंदर descriptive परिक्षा नहीं होगी आपकी और सीधे उसके बाद interview होगा interview के नंबर और आपके written के नंबर मिलाकर आपकी merit बनने वाली है और written का weightage जो है वो जादा है पिछली बार 75% written का weightage था इस बार और बढ़ा दिया गया है 80% कर दिया गया है तो ये भी आप लोग के लिए अच्छी बात है बस ये कहूँगा मैं दोस्तों कि आप जो भी तैयारी कर रहे हैं जिस भी परिक्षा के लिए कर रहे हैं वो ऐसा नहों कि आप एक तरफ ऐसी परिक्षा की तैयारी कर रहे हैं जिसमें math बिल्कुल नहीं आती और एक तरफ दूसरा exam ऐसा पकड़ने जिसके अंदर math आती है जैसे कि SSC की बात करें तो math और English वालों का दबदबा रहता है मगर यदि हम उत्तरप्रदेश के जो अभ्यारती हैं जो खास कर तैयारी कर रहे है आरो एरो के लिए उनके पास समानियान बहुत स्ट्रॉंग होता है तो इस परिक्षा के अंदर जिन लोगों का समानियान काफी अच्छा है वो इसमें बाजी मार सकते हैं और रही बात इन्होंने ये भी पूछा है कि इंग्लिश वगेरा से रिलेटिड कि अगर इंटर्व्यू होता है तो उसमें हम इंग्लिश लेंग्वेज में करें या हंदी में देखिए दोस्तों आपको अपनी बातों पर यकीन होना चाहिए तो इसमें लेंग्वेज इतना माईन नहीं रखती है और जब आप रिटन कौलिफाई करके पहुचेंगे तो ये बात भी है कि आपके पास नौलिश तो होगी जो आपको आंसर नहीं आता है उसे आप ये बता दें कि नहीं आता अगर आप गलत देंगे तो कोई भी इंटर्व्यूर होगा उसका दिमाग खराब हो सकता है इसलिए ये इंटर्व्यू की सला अगर आपको नहीं आता सारे सवाल नहीं आते तो मना कीजिए गलत सवाल देंगे तो और नमबर कम पड़ जाएंगे ठीके दोस्तों और आप लोग के लिए एक सुभधा और स्टार्ट कर रखिये कि अगर आप मुझसे सीधे फोन पर बात करना चाहते हैं तो वो भी आप कर सकते हैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में तरीका बताये गया है जल्द मिलेंगे दोस्तों हम नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जैहिन जै भारत